नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि silybon syrup का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, silybon syrup को कैसे लेना चाहिए और silybon syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि silybon syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में silybon syrup को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। silybon syrup का उपयोग लिवर की बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। silybon syrup लिवर में मौजूद विषैले पदार्थों को बाहर निकालती है और लिवर की कार्यप्रणाली को अच्छा बनाती है। silybon syrup का उपयोग जॉन्डिस यानी पीलिया होने पर, फैटी लिवर होने पर, लिवर में सूजन होने पर, हेपेटाइटिस होने पर, हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी होने पर और लिवर की पुरानी बीमारियों जैसे सिरोसिस आदि बीमारियों को ठीक करने के लिए silybon syrup का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जो व्यक्ति रोजाना शराब का सेवन करते हैं या ज्यादा मात्रा में शराब का सेवन करते हैं, ऐसे व्यक्तियों के लिवर में विषैले पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है, जो लिवर के लिए नुकसानदायक हो सकता है और जिसकी वजह से लिवर डैमेज भी हो सकता है। silybon syrup शराब की वजह से लिवर में जमा हुए विषैले पदार्थों को बाहर निकालती है और लिवर को डैमेज होने से रोकती है और लिवर की कार्यप्रणाली को ठीक करने में मदद करती है। सिलीबोन एक ब्रांड नेम है। silybon syrup के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिलीमेरिन होता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि silybon syrup की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में silybon syrup की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में silybon syrup की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, पेट से गैस निकलना, दस्त, पेट में बेचैनी और भूख कम लगना आदि साइड इफेक्ट्स silybon syrup की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि silybon syrup को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। silybon syrup को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर अठारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सिलीबोन दस मिलीलीटर सिरप को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन silybon syrup की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको silybon syrup को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना silybon syrup को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि silybon syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में silybon syrup को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। अगर किसी व्यक्ति को silybon syrup या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को silybon syrup का सेवन नहीं करना चाहिए।
प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए silybon syrup का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को silybon syrup को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका silybon syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।